इस सेक्शन में हम कोचिंग दृष्टिकोण को अपनाने की भूमिका और स्कूल विजिट के दौरान इसके महत्व को समझेंगे। हमारी शिक्षा प्रणाली में प्रत्येक शिक्षक या अधिकारियों के लिए सहायता प्रणालियों की एक श्रृंखला है। छात्रों के विकास के लिए जिम्मेदार शिक्षकों से शुरू होकर एक प्रधान अध्यापक से शिक्षक विकास का समर्थन करने की अपेक्षा की जाती है। स्कूल एवं ब्लॉक स्तर के पद अधिकारियों से यह अपेक्षा होती है कि वे अपने क्षेत्र में पदस्थापित सभी प्रधान अध्यापकों को स्कूल के संचालन एवं उससे जुड़े कार्यों में सहयोग एवं मार्गदर्शन देंगे। शिक्षा पदाधिकारी के रूप में आपकी भूमिका है कि आप विविध लोगों से मिलकर उनके व्यावसायिक विकास में सहयोग एवं मार्गदर्शन करें। पर्यवेक्षी भूमिका अक्सर एक निगरानी दृष्टिकोण में परिणत होती है, जिसमें लोगों को समर्थन देने और विकसित करने के बजाय एक परियोजना की प्रगति का निरीक्षण किया जाता है। इस प्रकार यह सेक्शन कोचिंग के महत्व, इसके सिद्धांतों और एक प्रभावी कोच कौन है को पहचानने पर ध्यान केंद्रित करेगा। कोचिंग क्या है? कोचिंग के लिए एसोसिएशन द्वारा संदर्भित कोचिंग की मूल परिभाषा एक सहयोगी समाधान केंद्रित, परिणाम उन्मुख और व्यवस्थित प्रक्रिया है, जिसमें कोच कार्य प्रदर्शन, जीवन अनुभव, स्वनिर्देशित सीखने और व्यक्ति के विकास में वृद्धि की सुविधा प्रदान करता है। सीखने के क्षेत्र के आधार पर विभिन्न प्रकार के कोचिंग हैं, जैसे निर्देशात्मक कोचिंग, प्रदर्शन कोचिंग, नेतृत्व कोचिंग आदि। शिक्षकों के लिए निर्देशात्मक कोचिंग कक्षा प्रथाओं पर व्यक्तियों को प्रशिक्षित करने पर अधिक केंद्रित है। प्रदर्शन कोचिंग वह जगह है जहाँ एक विशेष निर्धारित लक्ष्य के संबंध में व्यक्तियों को विकसित करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। नेतृत्व कोचिंग व्यक्ति को एक प्रभावी लीडर के रूप में विकसित करना है। अब हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि ये विशेषताएँ शिक्षा के संदर्भ में कैसे मदद करती हैं। चूँकि हमारी शिक्षा प्रणाली में अलग अलग नेतृत्व करता है, आइए अब समझते हैं कि दिए गए संदर्भ में शिक्षा अधिकारियों के लिए कोचिंग विशेषताओं की आवश्यकता कैसे होती है। आवश्यकता कैसे होती है।
उदाहरण के लिए, एक डीईओ के रूप में एक व्यक्ति स्कूल के प्रिंसिपल, बीईओ, समुदाय के लीडर समेत पूरे ज़िले के लिए जिम्मेदार होता है। इसलिए स्थिति की आवश्यकता के अनुसार कोचिंग का दृष्टिकोण भी भिन्न होता है। आइए हम कोचिंग के सामान्य सिद्धांतों की पहचान करने के लिए एक अभ्यास का प्रयास करें। आप एक कलम और कागज़ का उपयोग कर सकते हैं या सिर्फ़ खुद की समझ के अनुसार भी उत्तर दे सकते हैं। सोचिए, अगर आपको छह महीने के लिए कोच मिल जाए तो आपको क्या लगता है कि आपको कैसा कोच पसंद आएगा? आपके अनुसार एक कोच के लिए आवश्यक व्यवहार और कौशल क्या हो सकते हैं? या एक कोच से आपकी क्या अपेक्षाएँ हैं? उदाहरण के लिए, विनम्र होना चाहिए, शिक्षा प्रणाली से अवगत होना चाहिए, सक्रिय रूप से सुनना चाहिए, संवेदनशील, निष्पक्ष होना चाहिए। अभ्यास के बाद हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि विभिन्न कोचिंग दृष्टिकोणों के बावजूद कोचिंग के कुछ सामान्य सिद्धांत हैं जो इस प्रकार हैं। एक दूसरे के साथ विश्वास और भरोसा बनाना, सक्रिय रूप से सुनने, प्रश्न पूछकर दूसरे व्यक्ति की समझ, उनकी सामर्थ्य, उनके संघर्षों को विकसित करना, प्रशिक्षक के साथ एक विकास योजना बनाना और सहकर्मियों का समर्थन करना। आइए अब विभिन्न परिस्थितियों के माध्यम से कोचिंग को समझते हैं। बीईओ के रूप में आप एक आभासी कक्षा का अवलोकन कर रहे हैं, जहाँ आपने देखा कि शिक्षक सत्र में छात्रों को शामिल नहीं कर रहे हैं। शिक्षक का समर्थन करने के लिए आप क्या करेंगे? कथनों को पढ़ें और पहचानें कि कौन सा कोचिंग दृष्टिकोण है अथवा नहीं। प्रत्येक विकल्प को क्लिक करने पर उसके अर्थ के बारे में हम जान सकेंगे। बीच-बीच में रुकेंगे और छात्रों से शिक्षक को कुछ स्थान देने के लिए विचार करने को कहेंगे। तुरंत शिक्षक के साथ अपनी चिंता साझा करेंगे और उन्हें छात्रों के ब्रेक और भागीदारी में सुधार करने के लिए कहेंगे। शिक्षक से कक्षा शिक्षण अभ्यास के बारे में पूछेंगे और जानेंगे कि छात्र की भागीदारी को कैसे बढ़ाया जा सकता है। छात्रों को आकर्षित करने के विभिन्न तरीकों के बारे में बताकर शिक्षक की सहायता करेंगे।
इससे कक्षा के सह प्रबंधन को देखकर शिक्षक में असुरक्षा और आत्मविश्वास की कमी हो सकती है। यह निरीक्षण का एक उदाहरण है। इससे कक्षा का माहौल बिगड़ सकता है, क्योंकि शिक्षक ऐसे तत्काल परिवर्तनों के लिए तैयार नहीं होते हैं। यह आत्मचिंतन की ओर ले जाएगा, उस संघर्ष की पहचान करेगा जिसका शिक्षक सामना कर रहे हैं और आपके और शिक्षक के बीच विश्वास का निर्माण करेगा, क्योंकि आप शिक्षक को उसकी चिंताओं को साझा करने का मौका देते हैं, साथ ही उनके सम्मान को भी बनाए रखते हैं। इससे शिक्षक द्वारा समाधान खोजने में सक्षम होने के बजाय शिक्षक का आपको एक समाधान प्रदाता के रूप में खोजने की आशंका है। आइए हम कोचिंग और निगरानी दृष्टिकोण के बीच के अंतर को समझते हैं। कोचिंग परियोजना लक्ष्य को प्राप्त करने में सक्षम नहीं होने के कारणों की पहचान करने के बजाय व्यक्ति में सुधार पर केंद्रित है। उदाहरण के लिए, सुश्री बबीता एक बीईओ हैं, जो महामारी के कारण आभासी कक्षाओं के संचालन में स्कूलों का समर्थन करने के लिए जिम्मेदार हैं। उन्होंने देखा कि शिक्षकों को आभासी कक्षाओं में शिक्षकों को शामिल करना मुश्किल हो रहा है। वह शिक्षकों का समर्थन करने के लिए क्या कर सकती हैं? फीडबैक से संबंधित कथनों को समझने के लिए इन पर क्लिक करें। शिक्षकों के संघर्षों को सुनकर उनकी कम भागीदारी के कारण की पहचान करें। कोच एक सक्रिय श्रोता है। उन्हें कक्षा में छात्रों की भागीदारी की कमी के बारे में सूचित करें। व्यक्ति या टीम के माध्यम से परियोजना के निरीक्षण और मूल्यांकन पर ध्यान केंद्रित करना। शिक्षकों से छात्रों को जोड़ने के लिए समाधान देने के लिए कहें। कोचिंग लोगों को सक्षम बनाने पर केंद्रित है। शिक्षकों को समाधान प्रदान करें। शिक्षकों का ध्यान स्वयं समाधान विकसित करने के बजाय परियोजना लक्ष्य को पूरा करने पर केंद्रित करना। कोचिंग एक चिंतनशील प्रक्रिया है। यह व्यवहार के अवलोकन और दस्तावेजीकरण के साथ शुरू होता है। सामर्थ्य और विकास क्षेत्र, फिर फीडबैक देने की योजना बनाना। विकास लक्ष्यों पर एक समझौता स्थापित करना। कार्यान्वयन में सहायता करना और प्रगति का प्रबंधन करना। एक बार लक्ष्य प्राप्त हो जाने के बाद अपनी सीख को रिकॉर्ड करें और फिर से नए लक्ष्यों पर काम करना शुरू करें।
इन सभी चरणों में चिंतनशील संवाद के लिए प्रश्नों को तैयार करने की आवश्यकता होती है। यह पूछने पर निर्भर करता है, ना कि बताने पर। इसीलिए यह चिंतनशील है, निर्देशक नहीं। उन्हें अपने स्वयं के समाधान खोजने में मदद करता है। साथ ही सहानुभूति के साथ सुनना जो उन्हें यह साझा करने के लिए सुरक्षित स्थान देता है कि उनकी चिंता, अवरोध आदि का कारण क्या है। आइए इसे एक अन्य चिंतनशील अभ्यास के माध्यम से समझते हैं। श्री पवन कुमार उधम नगर के एक ब्लॉक में बीईओ हैं। जब किसी ने विभिन्न स्कूलों के शिक्षकों से पूछा कि वे श्री पवन कुमार का सम्मान और भरोसा क्यों करते हैं, तब कुछ ने कहा कि वह बात करते समय बहुत विचारशील और विनम्र हैं। यहाँ तक कि वह उनके संघर्षों के बारे में धैर्यपूर्व उनकी बात सुनते हैं और उनकी उपलब्धियों की सराहना करते हैं। शिक्षकों में से एक ने साझा किया, श्री पवन ने उन्हें आभासी कक्षाओं में मज़ेदार और आकर्षक बनाने में डिजिटल प्लेटफॉर्म पर कौशल विकसित करने में मदद की। शिक्षकों में से एक ने साझा किया कि श्री पवन एक ऐसे सकारात्मक व्यक्ति हैं जो हमेशा दूसरों में अच्छी चीज़ों या लक्षणों को रेखांकित करते हैं। आपको क्या लगता है कि उनमें ऐसे कौन से गुण हैं जो उन्हें उन शिक्षकों के लिए एक भरोसेमंद कोच बनाता है? आपको क्या लगता है कि उनमें ऐसे कौन से गुण हैं जो उन्हें उन शिक्षकों के लिए एक भरोसेमंद कोच बनाता है? स्क्रीन पर भरोसेमंद कोच के कुछ गुण दर्शाए गए हैं, उन्हें ध्यान से पढ़ें। आइए, अब तक हमने इस सेक्शन में जो सीखा, उसे संक्षेप में देखें। एक, कोच वह होता है जो सामर्थ्य और कौशल को उजागर करके और करुणा पैदा करके किसी व्यक्ति के व्यवसायिक विकास में सहायता करता है। दो, कोचिंग के कुछ सामान्य सिद्धांत विश्वास और विश्वसनीयता का निर्माण करते हैं। सक्रिय रूप से सुनने और प्रश्न पूछने के माध्यम से दूसरे व्यक्ति को समझने में भी मदद करते हैं।
तीन, कोचिंग निगरानी से अलग है। यह लोगों के विकास पर केंद्रित है, जबकि निगरानी परियोजना के कार्यान्वयन पर केंद्रित है। चार, निर्देश के बजाय कोचिंग वार्तालाप चिंतनशील होते हैं। एक कोच सीधे समाधान या निर्देश प्रदान नहीं करता, बल्कि दूसरों को उसकी स्थिति पर चिंतन करने के अवसर प्रदान करता है और इसलिए संभावित समाधान या कार्यवाही के बारे में सोचता है।